नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि सिपजी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, सिपजी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सिपजी टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकत और यह भी डिसकस करेंगे कि सिपजी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, सिपजी एक ब्रैंड नेम है, सिपजी टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिप्रोफ्लोकसासिन होता है, सिपजी टैबलेट 250MG वब 500MG की स्ट्रेंथ में अव इनफेक्शन होने पर, खासी होने पर, पेट में इनफेक्शन होने पर, दातों या मसूडों में इनफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इनफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इनफेक्शन होने पर डॉक्टर सिपजी टैबलेट को लेने की सल शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर सिपजी टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त होना, तवचा पर रैशेस और लिवर एंजाइम ज्यादा हो सकते हैं। अगर किसी व्यक्ती को सिपजी टैबलेट को लेने के बाद आखो या तवचा का पीला पढ़ना, भूप कम लगना, सांस लेने में दिक्कत, मुह, ग एलर्जिक रियक्षन या लिवर डैमेज होने के हो सकते हैं। वैसे सिपजी टैबलेट की वज़ज़ से लिवर डैमेज और एलर्जिक रियक्षन होने की संभावना बहुत ही कम होती हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सिपजी टैबलेट की वज़ज़ से ये सा सिपजी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। दो समान भागों में डिवाइड करके लेने की सलाह देते हैं। सिपजी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिपजी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सिपजी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिपजी टैबलेट को लेने के बाद और सिपजी टैबलेट को लेने से पहले दो घंते तक पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने वाली एंटासिट दवाओं का सेवन नहीं करना चाहिए। सिप्जी टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है। इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए। जब जरुरत हो बार बार या बिना जरुरत के एंटीबायोटिक दवाओं को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टिन्स हो सकता है। और एंटीबायोटिक रेजिस्टिन्स होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और ऐसी स्थिती में इंफेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्टर को दूसरी एंटिबायोटिक दवा देनी पड़ सकती है प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए सिपजी टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है सिपजी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है वैसे सिपजी टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है लेकिन इसकी वज़े से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है सिपजी टैबलेट को लेते समय स्तनपान करा रही महिलाओं को बच्चे में सिपजी टैबलेट की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को नोटिस करते रहना चाहिए यदि किसी बच्चे को दस्त होते हैं या तवचा पर रैशिस होते हैं तो स्तनपान करा रही महिलाओं को तुरंत ही डॉक्तर से सला लेकर सिपजी टैबलेट को बंद कर देना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिपजी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।